वंदे मातरम, सूजलाम सूफलाम, मालिया जशीतलाम, शस्य शामलम मातरम, वंदे मातरम ये शब्द हैं, ये कुछ पंक्तियां हैं, उस मधुर गीत की जिसे सम्मान मिला है राष्ट्रिय गीत का जब मैंने दिल्ली से पश्चिम बंगाल की अपनी यातरा आरंभ की, मुझे नहीं पता था कि मैं ऐसी जगह जा रहा हूँ, हलाकि ये बहुत जगह है जहां मुझे पिछले वर्ष भी आने का मौका मिला था जून महां में ये जन्मस्थान है उस महापुरुष का जिने हम जानते हैं शुरी बंकिम चंद्र चक्वपाध्याय के नाम से नई हाटी, खूबसूर जगह, ये उत्तर 24 परगना पश्चिम बंगाल में छोट सी जगह लेकिन बड़ी खूबसूर जगह जिन शब्दों को मैंने अभी कहा, कहने की कोशिश की मेरा उचालन भले की गलत हो सकता है और मैं इसे अपना दुरभग्या मानूंगा कि मुझे राश्ट्र गीत की सभी पंक्तियां याद नहीं है परन्तु ये मेरा सुभग्य है कि मुझे ऐसी पावन धर्ती पे कदम रखने का शुभावसर में 1882 में श्री चटुपाध्या जी की उनका एक उपन्यास प्रकाशित हुआ जिसका नाम है आनंद मठ ये कविता उस आनंद मठ का एक चोटा सा हिस्सा है लेंग माला खूट सुभावा है हमारे स्वतंतरता सेनानियों को प्रेणा देने का अगरकान किया तो इस राश्ट्र गीत ने एक महत्वपूर भूमे का निभाई है 17 अक्टूबर 2015 को जब मैंने अपनी यात्रा आरंभ की नहाती के लिए तो दिल में एक खुशी का एहसास था मेरे सही समद्धियों को पता था कि मैं की साफसर पर यहां आ रहा है माद दुर्गा का उत्सव मानाने के लिए नवरात्री चल रहे हैं आज महानवमी का दिन है मैं 17 अक्टूबर 2015 को जब मैंने अपनी यात्रा आरंभ की और 18 अक्टूबर 2015 महा पंचमी का शुब दिन मैंने नहाती की धर्ती पर अपना कदम रखा खुशिय की शुरुआ तभी हो गई थे जब मैंने अपनी यात्रा आरंभ की थी पश्चिम बंगाल की यात्रा शुरू की मैंने राद्धानी रेल मार्क से यात्रा करना मुझे शुरू से अच्छा लगता है रास्ते में कई पड़ाव थे कानपूर सेंट्रल मोगल सराय गया जी और गया जी के बाद धनबाद धनबाद के बाद दुर्गापुर होते हुए कॉलकाता मैं पहुँचा कॉलकाता से फिर में नहाटी आना हुआ गया जी जो राष्टे में एक ऐसा स्थान है जहां से मेरे पुरानी यादे ही जुड़ी हुए पुरानी यादे ही इसलिए मैं दस्वी कक्षा का च्छात्र था जब मेरे पिता उसक्त मेरी दादी जीवित थी मेरे पिता ने यात्रा की थी गया की प्रियाग होते हुए मेरी दादी को साथ लेकर और दूसरे सगे संबंधियों के साथ और दूसरे जान पहचान के लोगों के साथ इस अधार्मिक श्थल के यातरा की थी मैं दस्वी कक्षा का विद्यारती था उस समय मुझे नहीं पता था कि गया बिहार में जगा है दस्वी कक्षा का विद्यारती था पने ठीट से मेरे मरें से मिलने के लाइए। मेरे माध allowed मेरे मेरे रैण को सबस्तून मुज़ता थे . उनसे मिलने के ही चुक्त हैं, तो मैं उन्हों को कहा, कि मेरे था बात दूर है है। तो उन्होंने कह भीकें गए हुए है। मैंने का जी बहुत दूर है वो जगह, जैसे अमें ग्यान नहीं तक गया के बारे में मेरे अध्यापा को भी दुर भागे वश ग्यान नहीं थे, तो जैसे बच्पन में थोड़ा बहुत मजाक चलता है, मेरे से अपाठी कहने लेगे, सर गया तो ऐसे बोला है राजेश की, ज यह वो वाक्य है, गया एक व्यक्तिय का नाम भी इसमें आ गया, गया एक इस्थान का नाम भी आ गया, और क्रिया का भी हमने इसमें परियोग कर दिया, तो ऐसे चोटे-चोटे वाक्या बना कर हम गाव दिहा चोटे कजबों में पढ़ने वाले विद्यारतियों को, यहीं बहुत रुमांचक लगता है छोटी-छोटी यादे ताज़ा हो गई अपने इसी रेल मार्गिट से जो मैंने यातरा की इसी यातरा के दुरान मैंने एक फिल्म देखे अपने मोबाईल में फिल्म को नाम था माजी दे माउंटेन मैन बड़ी खूब सुर्थ सिल्म एक व्यक्ति के जीवन की सत्य घटना पराधारीत ये फिल्म बहुत खूब सुर्थ फिल्मांकन इसके मुख्य किरदार दश्रत माजी दश्रत माजी की भूमी का निभाई एक बहुत अच्छे कलाकार है इस स्थान का भी अपने आप में गौरवपूर्ण इतिहास है गया के पास एक छोटी सी जगह है गहलोर दश्रत माजी गहलोर का रहने वाला थी गहलोर में एक परवत वहां के लोगों को स्वाष्थे सिवाएं उनके गाउं में उप्रब्द नहीं थी तो स्वाष्थे सिवाओं को लाप लेने के लिए उन्हें पास के एक कस्बे में जाना पड़ता था जिसका नाम था वजीरगज या तो उनको पूरा परवत के चक्कर काटके जाना पड़ता था या वो परवत लांग कर उनको जाना पड़ता था बड़ी कठनें को सामना करते हैं। दश्रत माजी किसी में फिल्म जिस धंक से दर्शाया गया है। मैं माफी चाहूंगा कि हो सकता है कि मैं जाने ये जाने में इस फिल्म के कौपी राइट का उलंगन कर रहा हूं। मैं सिर्फ अपना अनुभाव बारता चाहता हूं अपने प्रियबंध हों से। दश्रत माजी किसी कोईला खान में काम करते थे, वो कोईला खान में काम करते दोरान अपने गाउं में उनका आना हुआ। तो उस समय अकबारों में एक समाचार प्रकाशित हुआ था, खबर जो प्रकाशित हुई थी, उसमें भारा सरकार ने कानून पास किया था, वो कानून था छुआ छूत के किला था, उस कानून का नाम था, The Untouchability Offenses Act 1955, मैं मैं यह पारित हुआ, एक जुन 1955 से लागू हुआ, चोटा सा थी इतिहास, जो मैं जान पाया, हालेकि इसको मेरेबाद में 1976 में इस कानून का नाम बदल कर रख दिया गया, The Protection of Civil Rights Act 1955, जब यह छुआ छुद के खिलाफ यह कानून पास हुआ, तो समाचारों, पत्रों में यह खबर चाही हुई थी, तो दश्यद माजी अपने गाउं के दूसरे लोगों के साथ में वो हर्ष उल्लास के साथ वो गाउं बजाकर सब जगाई है, यह महाल था, खुशी का सब बराबर है, सब बराबर है, तो यह खुशी का महाल, पूरे गाउं में इच्छाया हुआ थी, समय बीता, दश्यद माजी की जो पत्नी थी, उन इस हादसे को इस सदमे को दश्रत माजी बरदाश्ट नहीं कर सको उन्होंने ये प्रण ले लिया कि अपना जीवन अगर खपाना है तो अपने गाउं के लोगों के लिए और अपनी पत्मे की याद में उन्होंने ये कसम ले ली कि मैं इस परवत को काट कर चीर कर तोड़ कर एक रास्त बना हुआ और दश्रत माजी ने 22 साल की कड़ी मशक्कत करके उस पहाड को जो मैं जानकर जूटा पाया कि 30 फुट चोड़ा और 330 फुट लंबा उसने ये रास्ता बना दिया वो रास्ता सिर्फ रास्ता नहीं वो रास्ता जो बनाया दश्रत माजी ने वो अपन जे गाओं के लिए खुशियों का पिटारा खोल दिया हो जैसे उसमें दश्रत माजी का देहान दोगया दोहजर साथ में 2011 में एक मैटल्ड रूड बनाया है फिर सरकार में दश्रत माजी की याद में ये 1950-60 के दश्रत का एक बहुत खूब सूरत एक नजार आ इस फिल्म का माधिन से दर शाये गए गया से आगे बढ़ते हैं गया से जमेरी यात्रा आगे बढ़ी दुर्गापूर सुबह हमारा पहुंचना हुआ कलकत्त से पहले पैस्टॉप है दुर्गापूर दुर्गापूर में हमें अकबार पढ़ है कि इस वीथा मिली शायद एक उस थानी तुर्गापूर प्रकाशित होता है वहां से उस अकबार का नाम है सलाम दुनिया सलाम दुनिया पहला पिष्टपढ़ा दूसरा पिष्टपढ़ा चुनावी महा maior है दुहार में और चुनावी परिणाम आएंगे दूसरे पिष्ट पे खबर थी दिल्ली फिर हुई शर्मसार दो मासुमों के साथ हुआ बलबकार ये खबर पढ़के दिल को बड़ा कश्ट पहुंचा अपना मन थोड़ा अच्छा करने के लिए मैंने उस अकवार को सारे पन्ने मैंने पलटने शुरूर किये जैसे में उपर में एक खबर थी काफी ज्यानवर्धन हुआ उससे सरसोती नदी का गौरवपूर इतिहास वह पढ़के बड़ी अच्छी जानकारी में कि कैसे वो हरियाना राजर्थान ऐसे इलाकों से गुजरते हुए हाजकुलू लुप्त है इसके पीछे भी एक पौराणी इ दिहास है कैसे रिग वेद में इसका जिक्र किया गया है जानकरी जुटा के पूरी जानकरी जुटा के पूरी जुटा पाया पढ़ पाया बड़ा अच्छा लगए ज्यान वर्थक जानकर है उसी प्रिष्ट पे एक छोटा सा अंश समर्पित है एक भाग जुसको शीरशक दिया गया था मैं बोज नहीं हूँ एक छोटी सी कविता है बड़ी प्यारी कविता है उस कविता क्या कुछ बोल मुझे शायद याद है और मैं उना आप लोगों के साथ बाटना चाहूँगा शाम हो गई अभी तो घूमने चलो न पापा चलते चलते ठक गई गोद में तो उठा लो लो अंधेरे से डर लगता है सीने से लगा लो न पापा मम्मी तो सो गई आप ही ठपके देकर सुलाओ न पापा स्कूल तो खत्ब हो गया अब कॉलेज तो जाने दो न पापा पाल पोस कर बढ़ा किया है अब विदा तो मत करो न पापा डोली में बिठा ही दिया है तो अब आशू तो मत बहाओ न पापा आपकी मुस्कुराहट अच्छी है एक बार मुस्कुराओ तो पापा आपने मेरी हर बात मानी है एक बात और मान जाओ न पापा मैं धर्दी पर बोज नहीं हूँ ये दुनिया को समझाओ लुपा ये जीवन के अलग-अलग पड़ाओ में एक बेटी का अपने पिता के साथ संबाद है और इस छोटी सी खूबसूरत कविता के रचाईता लेख का संपूर मानव जाती के लिए एक संदेश हो हाला कि मेरी ये ख्वाइश है कि कभी بھی कोई बेटी, कोई लड़की इस एहसास के साथ ना जीए कि वो धर्ती पे बोज है और ना है कोई व्यक्ति किसी की बेटी को चैई वो खुद की हो या किसी और की हो वो किसी भी बेटी को इस धर्ती पर बोज माने बढ़ा खूबसुरत एक वास्तुता को दर्शाया गए इस कविता के माध्यम से दुर्गापूर से आगे बढ़े जब सियालदा स्टेशन उतरे वहां से निहाटी के तरफ आना हुआ निहाटी आने का मैं उदेश अपना पहले बता चुका हूँ कि निहाटी आने का मकसद दुर्गोसव इस नजारे को इस संस्क्रिक्ति को करीब से देखना ये मेरा मुख्य उदेश निहाटी आया तो बहुत अच्छी अच्छी जानकरिया मिली मैंने देखा कि यहाँ पे अलग-अलग थीम्स के उपर दुर्गा, मा दुर्गा की स्तुति करने के लिए बड़-बड़े मंडप सजाएगा कोई धोल की उपर, कोई साई बाबा के थीम्स पर इस तरह से बड़े खूप सुर्ण मुझे जो छोटी-छोटी जगाए गूमने का मुझे मौका मिला वो काचरा पारा जगह है, निहाटे सा थोड़ा आगे है बहुत अच्छे-अच्छे मंडप मुझे देखने को मेले महा पंचमी का शुब दिन था जिदिन में हहाँ पहुंचा और आज मानमी है, आज यग के साथ आयोजन जो सुबह हुआ बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, सुखद अनुभाव यहाँ पर जो मुझे खास लगा, वो यह कि यहाँ पर धाक, धाक बोलते हैं, धाक जैसे हमारे भावपर धोल बोलते हैं, तो धाक की ताल पर वो ध्वनी, जब सुबह साड़े-चार-पांच बजी जो कानों में वो आवाज जब पहुंचती है, वो इतनी करणपी है, जब नींद खूलती है, तो नींद तूटने का कभी भी मुझे मलाल नहीं हुआ, प्रेरणा, एक भक्ती भाव मन में पैदा हुआ, कि मैं तुरंत नहा कर, तयार हो कर, सच वस्त्र पहन कर, मैं मंड़ पे पहुंच हूँ, और वहाँ माद दूर्गा किस्तूती है, बांगला भाष्णा का मुझे ग्यान नहीं है, लेकिन बड़ा 1857 का एक इतिहास हमारे भारत की जो स्वतंतरता की पहली क्रांती के रुप में हम इसे याद करते हैं इस वर्ष को, मंगल पांडे का ना, वो ब्रिटिश सेना में वो एक सिपाही थे, और 30 मार्च 1857 को उन्होंने एक ब्रिटिश अधिकारी की हत्या करते हैं, उनका कोर्ट म खूबसूरत एक इतिहास वहीं पर हमने दिखा गांधी घाट, महत्मा गांधी जी की जो अन्ति मवशेश थे, उनकी जो अस्थिया थी, कुछ अस्थियों का विसरजन इस घाट पर किया गया, वहाँ पे एक गांधी घाट है, बड़ा शांती का महौल, दिल को सुकून पह पहले मैं तीवी के उपर एक समाचार चैनल के उपर में एक रिपोर्ट में देख रहा था, और रिपोर्ट में बताये जा रहा था कि उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, मानो दो सरकारे आमने सामने आ गई, विवाद का विशे बड़ा मीठा, विवाद का विशे रसगुल बंगाल में इसको रसगुला कहते हैं, रसगुला के उपर विवाद ये कि उड़ीसा के लोगों ने दावा किया कि रसगुले के उपर पहला हक हमारा है, उनका ऐसा मानना है कि वो इतिहास का भी जिकर करते हैं कि भगवान जगनाथ की जब पूजा की गई थी, तो जिस कि रजगुल्ला की ऊपर तो उड़ी सा के लोग अपना दावा करते हैं, क्या ऐसा है क्या, तो कुलगता के लोगों ने बड़ी मिठास के साथ ना कि रजगुल्ला तो हमारा और ये तो पूरा हिंदुस्तान जानता है, और दुनिया के बाकी और बी कुछ देशों में जहां बंगाल के बारे में लोगों को जानकारी हो जानते हैं कि रजगुल्ला तो बंगाल की शान है, एक बड़ा सुखा दनुभाव, छोटी छोटी ये मिठी मिठी जब विवाद होती है, लेकिन मिठे के लिए मिठास भरा विवाद, ये पूरे दुनिया में किसी भी कोने पे ऐसा विवाद नहीं होता है, वे विवाद क्यों हुआ है, इसके उपर भी एक वानिजिक महत्त है इस विवाद का, जैसे पढ़ा होगा हमने एक बौधिक संपदा का आधिकार है, प्रेड मार्क्स, कॉपी राइट, पेटेंट, इसके बार में धीरी धीरी लोगों को जानक अधिकरी हुई, और रस्गुले के उपर लोगों ने कहा, वहाँ के लोगों ने कहा कि इसके उपर पहला हमारा है, और उडिसा में बनने वाले रस्गुले के उपर उन्होंने जियोग्राफिकल इंडिकेशन, ये एक भौधुलिक संकेत, चिन्ह, इसके माध्धम से वो इस का संत्रा ऐसे ही ओड़ीजा का रजगुल्या पड़ा मिठास भरा ये विवात अच्छा लगा ये जानके हलाकि ये विवाद चल ला है और मैं तो चाहतू कि इस विवाद को अब क्यों कि ये दो प्रांतों के बीश में विवाद है तो इस विवाद को हम दिल्ली में ही जोना इसका निप्टारा करेंगे कुछ रजगुले बंगाल के लोग भेजें है और इस गुले के उपर पहला दावा पहला हक बंगाल का है यातरा ऐसी आगी बढ़ती गई बढ़ती गई बढ़ती गई मुझे याद है मेरे एक सहकर्मी है मेरे साथ काम करते हैं बड़े सज्जन बुरुष भारतिय नो सेना सेवा निव्रित हुए है विनोद कुमार जी विनोद जी को कुछ दिनों पहले मैं ऐसे बड़ी गंभीर बात मैंने उनको कही मैंने उनसे कहा कि विनोद जी मारूब जीवन एक अभिशाप है उन्होंने बिना समय गवाहे मेरे बात का समर्थन किया मैंने इस गंभीर बात को थोड़ा सा मजाक में लिया फिर, मैंने उनको कहा कि सच में अगर ये मारभ जीवना के अभीशाप है तो तुरत इस जीवन को त्याग देजिए, तो बड़े सहज स्वभाव से नहीं कहा कि नहीं नहीं मेरे तुछ चोटे चोटे बच्चे हैं, मैं अभी नहीं, मदुश दीना है, तो उनके साथ ये मजाक, उनका सहज स्वभाव, इतना सहज है कि मैं हबिशा उनके स्वभाव के वज़े से प्रौसन रहता हूं, उनसे मैं चोटा मोटा मजाक करता रहता हूं, लेकिन जो बात मैं कहने जा रहा हूं, वो ये कि हर इंसान को, चहे वो विनोजी है या मैं हूँ हर इंसान को आपने जीवन प्यारा है ऐसे ही मैं चाहता हूँ कि हमें हर व्यक्ति के मानवी अधिकार का सम्मान करना चाहिए मेरी ये शुभेच्चा है कि किसी भी व्यक्ति के मानव अधिकार का हनन नहीं होना चाहिए और यदि दुर्भाग्यवश किसी व्यक्ति के मानव अधिकार का हनन हो तो तुरंत कानून बिना समय गवाई अपना काम सुचारू रूप से करे बंगाल की इस यात्रा के दुरान मैं फुचके का जिकर ना करो तो यात्रा अधूरी धह जाएगी फुचका हमारे उत्तर भारत में इसे गोलगप्पे कहते हैं मुझे नहाटी में फुचका खा के बहुत अच्छा लगए मैं और भी जगा गया जैसे मुझे परसु जाने का मौका मिले था मैं मंडब देखने के लिए गया था महाल देखने के लिए गया था काचरा पाड़ा मुझे वहाँ के फुचका बिल्कुल अच्छे नहाटी की ये भी अपने आप में पहचान है ये चट्व पाड़ेजी के जनश्तली के साथ साथ मेरा ऐसा मानना है कि फुचका के लिए बहुत जगा ये प्रसिद्ध हो जाए यहाँ जब आया तो लोगों के अंदर भक्ती भाव देखा भक्ती करने के तरीका अलग हो सकता है विधिविधान अलग हो सकता है लेकिन भाव एक ही होता है और भाव होता है समर्पण का इश्वर के प्रती मादुरुगा के प्रती हमारा समर्पण ये बड़ा खूबसुरत भाव है मैं जब यहां आया, जो चलचित्रन कर रहे हैं सूनक दावित्तर हैं, इनके मित्र हैं, वो चात्र हैं, ये जापनेज भाषा पढ़ाते हैं, तो कि चात्र हैं, चंदन, कल उनसे मेरी मुलाकात हुए, चंदन इतिहास के विद्यार्थी रहे हैं, बड़ा दुख होता है जब क एक इतिहास और दूसरी भाषा, बले, विज्ञान तो कुछ ही नहीं, बले जिस विज्ञान का दावा करते हैं, विश्यूभर के विज्ञानिक वो विज्ञान नहीं है, बले वो तो हमारा एक सुनेहरा इतिहास है, वो रिगवेज से उद्धान देता है, वो रामायण, मह भी विवाद नहीं कर सकता है, क्योंकि ना तो मैं एत्यास का चात्र हूं, और ना है मुझे उसके बराबर का ज्यान है, परंतु मैं उसकी बातों से बड़ा प्रभावित हुआ, मैंने उसे प्रेडित किया कि जरूर इसकी उपर अपना अध्यन आगे जारी रखे, और कि जब हमने आराधना की, कल विश्रजन का दिन है यहां पर बंगाल में, परंतु कठिना यह है कि कुछ प्रश्रासने का अनुमती ना पिल्पाने की वज़े से, शायद यहां पर विश्रजन रवीवार को होगा, और मेरी शनीवार परसों मेरी यहां से रवानगी है, मैं उसका प्रतक्ष दर्शी नहीं बन पाऊंगा, लेकि मेरा ऐसा मानना है कि जो मैं यहादे यहां से जुटा कर ले जा रहा हूँ, वो हमेशा मेरी आखरी प्रान तक मेरे साथ रहेंगे, और मैं सच में इसको जीवन जीने के बराबर मानता हूँ, यह शुभावसर है, यदि दुबारा मुझे मानव जीवन मिले, तो यह मेरी अभिलाशा है, मेरी ख्वाईश है, कि मुझे दुबारा हिंदुस्तान की धर्ती पे जन मिले, और बंगाल जैसी खूबसुरत जगा को मुझे बारबर देखने का ऐसा शुभावसर मुझे मिले, मुझे यहां जितने भी लोगों का सनहे मिला, मैं उनका आभार व्यक्त करता हूँ, और अपने चोट से चल्चितर के माध्धम से, मैंने अपने इस बंगाल के चोट से एक भूभाग की, जो मेरी यात्रा है, उसको जो मैंने संजोया है, और उसको मैंने बाटने का एक प्रयास किया है, मेरी ये अच्छा है कि आप सुको ये जानकर देकर अच्छा लगा होगा, आपके इस नहे के लिए बहुत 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 धन्यवाद, जाते जाते एक और बात कहे दूमें, जाते जाते एक और बात कहे दूमें, इस शुभेच्छा के साथ, माध्रुगा से, मेरी ये प्रार कि आप सब रहें खुश हाल में आईए कुछ दिन तो गजारिये बंगार बहुत बहुत धन्यवाद